304 ईसा पूर्व मौर्य काल में सम्राट अशोक का जन्म हुआ था। अपने सौ भाइयों में सम्राट अशोक सबसे बड़े थे। उनका पूरा नाम देवान्ना प्रिय अशोक मौर्य था। अशोक अपने राज्य के सेनापति भी रहे थे। उनके पिता बिंदुसार के मौत के बाद राजागादी के लिए सभी भाइयों का विद्रोह हुआ, जिसमें अशोक की माता की मृत्यु हो जाती है। चूँकि अशोक पहले से सेनापति थे, इसलिए उनका वर्चस्व सेना पर था। उन्होंने अपने भाइयों को बंदी बना लिया और उनको मारकर वहीं कुएँ फेंक दिया। परंतु सम्राट अशोक का क्रोध शांत नहीं हुआ। फिर उन्होंने विश्व विजेता बनने के लिए अखंड भारत पर अपना वर्चस्व बनाना शुरू किया। उस समय तक सम्राट अशोक ने पूरे भारतवर्ष पर अपना विजयी पताका लहरा दिया था। अब वे एक चक्रवर्ती सम्राट थे, परंतु उन्हें कलिंगा अपना समर्पण नहीं कर रहा था। तब सम्राट अशोक ने खुद उस युद्ध की अगुवाई की। ये युद्ध प्रलयकारी था। कलिंगा में सैनिक ज्यादा नहीं थे, इसलिए वहां के किसान, औरतें, बच्चे सब युद्ध लड़े थे। इस युद्ध में एक लाख से ज्यादा लोग मारे गए तथा एक लाख पचास हजार लोगों को बंदी बना लिया गया। ये युद्ध सम्राट अशोक ने जीत तो लिया, परंतु इस हत्याकांड ने सम्राट को अंदर तक विचलित कर दिया। औरतें, किसान, बच्चे तक मेरे थे इस युद्ध में। इस युद्ध के परिणाम ने बाकी राज्यों को इस कदर डरा दिया कि वे खुद समर्पण करने लगे। परंतु सम्राट अब खुद बदल गए थे। वे शांति की खोज में बौद्ध लोगों से मिले। The name of nine books पहली किताब प्रोपागेंडा एंड साइकोलॉजिकल warfare पर थी। इस किताब में human mindset and mind wash की विस्तृत जानकारी थी। इसको जानने वाला पूर्ण मानव जाति का माइंड सेट करके उनको अपना गुलाम बना सकता था, जनमत को नियंत्रित कर सकता है, मास ओपिनियन अपने अनुसार बदल सकता था। इसमें यूनिवर्सल राजनीति का ज्ञान था। कहा जाता है कि इसी किताब विशिष्ट ज्ञान से ही उस समय बौद्ध धर्म का प्रचार दूसरे देशों में इतनी तेज गति से फैला। टू फिजियोलॉजी, इस किताब को साइंस ऑफ किलिंग कहा जाता है। इसमें ऐसे ऐसे प्रेशर पॉइंट की जानकारी थी जिसे टच करने मात्र से आदमी मौत हो सकती है और सबको लगेगा कि ये नेचुरल डेथ है। इसे टच ऑफ डेथ या मृत्यु स्पर्श भी कहते हैं। कहा जाता है कि मार्शल आर्ट एवं जूडो भी इसी किताब की देन है। थ्री माइक्रोबायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी, ये किताब जीवाणु, विषाणु एवं वायरस की जानकारी से निहित है। इस किताब को जानने वाला वायरस फैलाकर किसी भी सभ्यता का अंत कर सकता था। इसमें चमत्कारी औषधियों एवं पेड़ पौधों से बात करने का विशिष्ट ज्ञान भी निहित था। चार एल्केमी, एल्केमी यानी केमिस्ट्री।
इस किताब में मेटलर्जी की जानकारी निहित थी। इसमें धातुओं के मिश्रण से सोना बनाने का प्रक्रिया का ज्ञान था। इसकी हकीकत दर्शाने के लिए टालबट ने बताया कि जब भी मंदिरों के निर्माण में सोने की कमी आती, तब कहीं अननोन सोर्स से सोना उपलब्ध हो जाता था, जो कि इसी किताब की देन होता था। फाइव कम्युनिकेशन। पांचवी किताब कम्युनिकेशन बेस्ड थी। इस किताब में ऐसे कम्युनिकेशन का ज्ञान था जिससे धरती के अलावा अंतरिक्ष के परग्रहियों से भी कम्युनिकेट किया जा सकता था। इसका ज्ञान आज के ज्ञान से भी ज्यादा एडवांस था। सिक्स ग्रेविटी। इसमें ग्रेविटी रिलेटेड सारी जानकारियां थीं। इसमें एंटी ग्रेविटी यान अंतरिक्ष यान बनाने का विशिष्ट ज्ञान था। कहा जाता है कि विमान शास्त्र भी इसी किताब की देन है। सेवन कॉस्मोगनी। इसमें अंतरिक्ष का विशिष्ट ज्ञान निहित था। ब्रह्मांड की उत्पत्ति, ग्रहों का वितरण, सौर मंडल की उत्पत्ति का पूर्ण विवरण था। इसके अलावा स्पेस टाइम भविष्य देखने एवं भविष्य में जाने का भी विस्तृत जानकारी है। एट लाइट। ये किताब लाइट वेव और speed of light and power of light का ज्ञान बताती है कि कैसे लाइट को औजार की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। नाइन सोशियोलॉजी। ये किताब सभ्यता का उदय पतन की जानकारी को दर्शाती है। इसमें ऐसे ज्ञान निहित जिससे किसी भी सभ्यता विकास एवं पतन कैसे किया जाए, इसका ज्ञान निहित है। इसमें एकता एकजुटता का भी ज्ञान है। ये सभी किताबें आज के विज्ञान से भी कहीं ज्यादा एडवांस थीं, जिसे छुपाए रखना अति आवश्यक था। ये किताब ज्ञानवर्धक के साथ साथ विनाशकारी ज्ञान को भी निहित किए हुई थी। कुछ मतों के अनुसार इसमें अमर होने का भी ज्ञान था, इसलिए उन नौ लोगों को अमरता का भी ज्ञान मिला जिससे कि वो की किताब का संरक्षण युगों युगों तक कर सके।